Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं हमारा मैथ्स का एक चैप्टर जिसका नाम है एवरेज, और आज हम करेंगे उसका पार्ट टू। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों पर काफ़ी एक्टिव हैं, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। उससे पहले एक क्वेश्चन आपको मैं दे, देना चाहता हूँ। ये पिछले सेशन के रिलेटेड एक क्वेश्चन है, इसका आंसर जो है आपको कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है। मैं एक बार रीड करके बता देता हूँ कि पाँच नंबर का एवरेज जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है दो से, बाय बाय टू, बाय और टू, इन दोनों चीज़ का कंसेप्ट मैं आपको अपने पार्ट वन में बता चुका हूँ, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। अब जो हमारा एवरेज है वो इंक्रीज़ हो रहा है पाँच नंबर का दो से, जब उनमें सिक्स नंबर ऐड हो रहा है। अगर इनिशियल एवरेज थी थर्टी फोर तो नंबर बताओ जो ऐड हुआ है उसकी क्या वैल्यू है, ठीक है। तो मैं आपको एक हल्का सा हिंट देता हूँ। ऐसा हमने कुछ बनाना शुरू किया था, यहाँ पर हम दो नंबर लिखते थे प्लस की फॉर्म में, इस नंबर की एवरेज यहाँ लिखते थे, जो इन दोनों की टोटल एवरेज है वो हम यहाँ लिखते थे, दोनों का गैप निकालते थे, इसको मल्टीप्लाई करते थे हम इस वाले नंबर के साथ, और फाइनली ये चीज़ हम यहाँ पर लिखते थे, प्लस करते थे, और ये वाला जो रिज़ल्ट आया वो हम यहाँ पर लिखते थे, दोनों का एडिशन जो होता था उसको हम आंसर मान लेते थे। तो ये चीज़ आपने पूरी सॉल्व करनी है और मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताना है। शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का सेशन एक ट्रिक से शुरू करूंगा। जब भी आपके बीच नंबर जो सीरीज़ होती है ना, जिनका हमें एवरेज निकालना होता है, उनका गैप जो है वो सेम हो, ठीक है। जब भी वो जो पूरी सीरीज़ है उसको जब आप एक असेंडिंग ऑर्डर में, असेंडिंग ऑर्डर यानी कि छोटा नंबर सबसे पहले, बड़ा नंबर सबसे लास्ट में, ऐसे ऑर्डर में अरेंज करो और उसके बाद आप देखो कि उनका गैप जो है वो सेम आ रहा है, तो उस सीरीज़ की मिडल टर्म ही उसकी एवरेज होगी। आपको पूरा क्वेश्चन सम करके या फिर डेविएशन मेथड लेके सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, उस पूरी सीरीज़ की जो मिडल टर्म होगी वो उसकी एवरेज होगी। तो देखते हैं इसकी एक एग्जांपल। क्वेश्चन है हमारे पास six seven eight nine ten, gap ascending order में है, सिक्स सबसे छोटा नंबर सबसे पहले है, अरेंज होते जा रहे हैं बड़े बड़े, और सबसे बड़ा नंबर जो है सबसे लास्ट में है। तो हमारी कंडीशन फुलफिल होगी कि ये असेंडिंग ऑर्डर में है, तो असेंडिंग ऑर्डर में जब है इनका गैप भी जो है वो प्लस वन का है हर किसी में, तो गैप भी सेम आ गया। तो हमारा जो ट्रिक कहती थी कि जब असेंडिंग ऑर्डर में हो और गैप भी सेम हो तो उनका जो मिडिल टर्म होती है, यानी कि ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये लास्ट से फर्स्ट, ये लास्ट से सेकंड, तो मिडिल टर्म आ गई हमारी एट, यही होगा हमारा फाइनल आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि 90, 94, 98, 102 और 106 का हमें वो एवरेज निकालना है। तो आप देख सकते हैं कि एक असेंडिंग ऑर्डर में ये पहले से ही अरेंज्ड है। तो हम क्या करेंगे, इनका गैप देखने शुरू करेंगे। 90 से 94 है plus four, again plus four, Again plus four, again plus four. तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर इसकी मिडल टर्म होगा जो कि है 98, तो 98 आ गया हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एवरेज निकालना है हमें इस, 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 इस और इस नंबर का, ठीक है। इन सब का सम जो करके हम डिवाइड करते थे फाइव से, वैसे करके एवरेज निकालना है। तो पहले हम देख लेते हैं कि इनका गैप, चार का गैप है, अगेन चार का गैप है, दो का गैप है, चार का गैप है। इस पॉइंट पे गैप जो है वो अलग आ गया, यानी हम इस पे वो वाला मेथड नहीं लगा सकते जो हम ट्रिक अप्लाई कर रहे हैं वो वाली, ठीक है। हम क्या करेंगे, एक नंबर ले लेंगे इनके बीच में कहीं भी और डेविएशन मेथड लगा लेंगे। हमने क्या किया, 120 ही ले लिया नंबर। गैप कितने का है, माइनस आठ का गैप है, माइनस चार का, ज़ीरो का, इनका गैप ज़ीरो का होगा, प्लस दो प्लस छः, तो छः और दो मिलके बन गए आठ। हमारा टोटल आया, इसका सम आया माइनस फोर, ठीक है। और नंबर्स कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, डिवाइड किया पाँच से ज़ीरो पॉइंट एट आ गया, ये होगा माइनस का। तो वन ट्वेंटी में से जब आप ज़ीरो पॉइंट एट माइनस कर दोगे आपके पास आएगा वन वन नाइन पॉइंट टू, ये होगा इनका एवरेज। इसे आप ट्रेडिशनल मेथड से भी सॉल्व करके अपना आंसर वेरीफाई कर सकते हैं। आपका आंसर है वन वन नाइन पॉइंट टू। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि 198, 204, 192, 210, 186 की हमें एवरेज निकालनी है। तो सबसे पहली चीज़ तो हमें दिख रहा है कि ये असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज नहीं है। हम इसे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे। 186 सबसे पहले आएगा, ठीक है, ये चीज़ कट गई। नेक्स्ट टर्म है सबसे छोटी इनमें 192, फिर आएगा 192, ये चीज़ भी कट गई, फिर आया 198 कट गई, 204 कट गई, 210 कट गई। हमारे सारे नंबर्स कट चुके हैं और जो है असेंडिंग ऑर्डर में भी अरेंज हो चुके हैं। नेक्स्ट चीज़ हम क्या करेंगे, देखेंगे इनका गैप, छः का गैप, छः का गैप, छः का गैप, छः का गैप, तो 198 आ गया हमारा आंसर, ठीक है। अब ये तो वो वाले क्वेश्चन थे जिनमें हमें पांच टर्म्स दी थी या फिर ऑड नंबर ऑफ जो टर्म्स हैं हमें दी हुई थी, तो उस ऑड नंबर ऑफ टर्म्स में से हमें मिडिल पार्ट ढूंढना बहुत आसान हो जाता है। पर अगर हमें इवन नंबर ऑफ टर्म्स आ गई, जैसे कि हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में है एक दो तीन चार, दो नंबर इधर हैं, दो नंबर इधर हैं, इनके मिडल में तो कोई नंबर ही नहीं है, तो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। शुरुआत हम वैसे ही करेंगे जैसे मैंने आपको ट्रिक बताई कि इनका गैप देखेंगे, plus two plus two plus two, तो ये जो है ट्रिक से हम सॉल्व कर सकते हैं। पर इसमें एक कहाँ जगह प्रॉब्लम, किस पॉइंट पे प्रॉब्लम आ रही है कि यहाँ पर दो नंबर है, यहाँ पर दो नंबर है।
जो नंबर है हमारा, जो फाइनल आंसर होना चाहिए था वो इन दोनों नंबर के बीच में होना चाहिए था। तो इसकी ट्रिक ये है कि आप जिन दो नंबर के बीच में फाइनल आंसर होना चाहिए था, यानी कि एक ये एक ये, तो उन दोनों के बीच वाला नंबर जो है एग्जैक्ट बीच, यानी 50 और 52 के एग्जैक्ट बीच में जो नंबर होगा वो हमारा एवरेज आ जाएगा। तो 50 और 52 के एग्जैक्ट बीच में आ रहा है हमारा 51, तो 51 ही हमारा फाइनल आंसर है। ठीक है, आप इसको अपने ट्रेडिशनल मेथड से भी सॉल्व करके देख सकते हैं, यही आंसर आएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो हमारा क्वेश्चन कह रहा है इन चार नंबर का हमें निकालना है एवरेज। ठीक है, 156, 158, 152, 154। तो ये चीज़ तो हमें पता चल गई कि ये अभी असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज नहीं है। इसे हमने असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया तो हमारा नंबर बना कुछ ऐसा। ठीक है, अब हम देखेंगे इनका गैप। गैप है प्लस टू का, फिर प्लस टू का, फिर प्लस टू का। तो मिडिल टर्म हमारी कौन सी होगी, जो होगी 154 और 156 के एग्जैक्ट बीच में, यानी कि 155 है हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 90, 100, 105, 95। अभी ये असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज नहीं है। सबसे पहला काम होगा हमारा इनको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना। तो असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब गैप देखते हैं, पाँच का, पाँच का, पाँच का, गैप भी बिल्कुल सही है। अब हम क्या करेंगे, हमारे दो नंबर्स देखेंगे, 95 और 900 के एग्जैक्ट बीच में जो वैल्यू आ रही है वो होगी हमारी एवरेज। तो 95 और 100 के एग्जैक्ट बीच में आता है 97.5। ठीक है, 2.5 इस तरफ होंगे, 2.5 इस तरफ होंगे, एग्जैक्ट बीच में आ रहा है 97.5 और ये होगा हमारा आंसर। हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ी और हमारे आंसर यूं एक चुटकी में आते गए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, average of five consecutive integers is 56, find the highest integer of them all. ठीक है, तो इन्होंने कहा हमें five consecutive even integer, even integer यानी जैसे one two three four five six, देखिए इवन इंटीजर इसमें है टू फोर सिक्स, तो आप देख सकते हैं कि प्लस टू प्लस टू का गैप आ रहा है। तो इवन इंटीजर जब भी हम लेंगे, हम लेंगे x प्लस टू वाली फॉर्म में। ठीक है, तो इवन इंटीजर लेने के आपने अगर पहले भी कुछ चैनल्स देखे होंगे तो वो आपको कहेंगे इवन इंटीजर्स कैसे लेने हैं। कुछ चैनल्स कहते हैं कि सबसे पहले ले लो x, फिर ले लो x प्लस टू, फिर x plus four, x plus six और x प्लस एट, आगे हमारे पांच कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर्स। कुछ चैनल्स कहते हैं कि x minus four, x minus two, x, x plus two, x plus four, ऐसे पांच पांच इंटीजर ले लो। क्यों? क्योंकि हमें एंड में इनका सम करना होता है। तो ऐसे वाले फॉर्मेट में माइनस फोर प्लस फोर कट जाता है, माइनस टू प्लस टू कट जाता है। जब भी आप इनको सम करोगे तो five x divided by five आ जाता है। तो जो भी है ऐसे करके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। मैं आपको दोनों तरीकों से बता देता हूँ कि कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले हम लेंगे फर्स्ट वाला मेथड जिसमें x, x plus two, x plus four, x plus six और एक्स प्लस एट वाला मेथड। अब इनको करना है सम और डिवाइड करना है पाँच से, तभी हमारी एवरेज आएगी। ठीक है, अब आ, क्या चीज़ होगी, सबसे पहले हम देखेंगे x कितने हैं हमारे पास, पाँच एक्स हैं, तो फाइव एक्स ले लिया हमने, प्लस चार दो छः, छः बारह, बारह और आठ हो गया बीस, डिवाइडेड बाय फाइव करेंगे, हमारी वैल्यू आनी चाहिए फिफ्टी सिक्स के बराबर, क्योंकि इन्होंने कहा है कि एवरेज है फिफ्टी सिक्स। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे, फाइव कॉमन लिया, x plus four divided by five is equals to fifty six, x की वैल्यू आ गई फिफ्टी टू। इन्होंने कहा है कि हाईएस्ट इंटीजर होना चाहिए, तो फिफ्टी टू हुई इसकी वैल्यू, इसकी हुई फिफ्टी फोर, इसकी हुई फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी एट और हाईएस्ट इंटीजर हमारा आ गया सिक्सटी। ये आ गया एक मेथड। दूसरा मेथड मैं बता देता हूँ, x minus four, x minus two, x, x plus two और एक्स प्लस फोर वाला मेथड। इन सबको ऐड करेंगे, एक दो तीन चार पाँच एक्स आ गए, फोर से फोर कट गया, टू से टू कट गया, तो प्लस जीरो, कुछ नहीं आया। नीचे फाइव आएगा जिसकी वैल्यू होगी फिफ्टी सिक्स, तो x की वैल्यू ऐसे में आ गई फिफ्टी सिक्स, यानी मिडिल टर्म आ गई हमारी फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी एट होगा ये वाला और फिफ्टी एट प्लस टू हो गए सिक्सटी, तो हमारा सिक्सटी आ गया हाईएस्ट इंटीजर। ये जो सब मैंने अभी तक आपको कराया ये थे दो ट्रेडिशनल मेथड, ठीक है। ये वो मेथड आ गए जो आपको लिखने पे मजबूर कर देंगे। हम इस मेथड से इसको नहीं करेंगे क्योंकि आज के पोर्शन में मैं आपको ट्रिक्स बताने जा रहा हूँ जो आपको सेकंड्स के अंदर आपका आंसर दे देगी। तो ट्रिक क्या है, उन्होंने कहा पांच कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर हैं, यानी कि प्लस टू का गैप होना चाहिए। कॉन्जिक्यूटिव का मतलब है कि यहाँ पर सबसे छोटा नंबर होगा और यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर होगा, यानी कि ये असेंडिंग ऑर्डर में भी अरेंज्ड होंगे। इनकी एवरेज है फिफ्टी सिक्स, पांच नंबर है, पांच नंबर की एवरेज है फिफ्टी सिक्स। और मैंने आपको बताया जब हमारा गैप सेम होता है और असेंडिंग ऑर्डर सेम में भी फॉलो कर रहा होता है तो हमारा मिडिल टर्म जो होती है वो होती है हमारी एवरेज। अगर मिडिल टर्म हमारी एवरेज है और गैप है दो का, तो हमारी नेक्स्ट टर्म होगी फिफ्टी एट, उसके नेक्स्ट टर्म होगी सिक्सटी, तो सिक्सटी आ गया हमारा फाइनल आंसर विद आउट सॉल्विंग। ठीक है, सिर्फ हमने ट्रिक अप्लाई की, गैप चेक किया, असेंडिंग ऑर्डर में चेक किया, मिडिल टर्म आ गई हमारी फिफ्टी सिक्स, दो बढ़ाए दो बढ़ाए, सिक्सटी आ गया हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब क्वेश्चन खत्म हुआ है, अब हम आ रहे हैं नए कंसेप्ट में। हमारा कंसेप्ट क्या है कि average marks of six student is twenty. इस चीज़ का मतलब क्या होता है, मैंने आपको वीडियो जब पार्ट वन करवा रहा था उसमें मैंने आपको बताया था कि अगर छः बच्चों के ट्वेंटी मार्क्स हैं, इसका मतलब ये नहीं होता कि हर बच्चे के ट्वेंटी, छः के छः बच्चों के ट्वेंटी मार्क्स ही होंगे। ठीक है, इसका मतलब ये होगा कि कुछ बच्चों के मार्क्स 20 से ऊपर होंगे, कुछ के नीचे होंगे, कुछ के 20 के बराबर भी हो सकते हैं। तो इन सब का हम सम करते हैं upon total number of student करते हैं तो हमारा एवरेज आता है। एवरेज का मतलब यही होता है कि हर बच्चे के ऑन एन एवरेज 20 मार्क्स हैं, कि हमने किसी को बड़ा नहीं माना, किसी को छोटा नहीं माना, किसी को ज़्यादा मार्क्स नहीं दिए, किसी को कम नहीं दिए, हमने मान लिया कि सब बच्चों को 20 के 20 मार्क्स ही मिले हैं। तो एवरेज के कंसेप्ट से अगर हम चलें तो ये 20 के 20 मार्क्स 6 के 6 बच्चों के, यानी पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें और छः में सब बच्चों के 20 मार्क्स होंगे। हमने एवरेज के कंसेप्ट से ये चीज़ मान ली, ठीक है। अब अगर मैं आपको कहूँ कि एक स्टूडेंट ने अपने मार्क्स उनमें से निकाल लिए तो हमारी जो नई एवरेज थी वो 15 बन गई, यानी हमारे 1 2 3 4 5 6 बच्चे थे ना 20-20 मार्क्स के। सपोज कर लो ये जो बच्चा था इसने अपने मार्क्स निकाल लिए। अब हर बच्चे के कितने मार्क्स हो गए, 15-15, ठीक है, क्योंकि एवरेज तो यही कहता है कि हर बच्चे के सेम मार्क्स हैं। हर बच्चे के मार्क्स हो गए 15-15। पहले मार्क्स थे 20-20, अब हो गए 15-15, यानी हर बच्चे से कितने मार्क्स गए, हर बच्चे से मार्क्स गए 5, और टोटल कितने बच्चे थे, 5, तो टोटल 25 मार्क्स जा चुके हैं। साथ ही साथ 20 मार्क्स ये भी जा चुके हैं जो लड़का अपने लेके चला गया, क्योंकि इस बच्चे के भी तो 20 मार्क्स थे, तो टोटल मार्क्स 45 थे जो कि इस बच्चे के थे जो अप, जो कि ग्रुप को छोड़ के चला गया। समझ आई ये चीज़? ये 5 इंटू फाइव कहाँ से आया? 5 आया वो गैप जो इस बच्चे के जाने के बाद इन सारे बच्चों को मार्क्स मिले थे, कितना मार्क्स कम हुए, ये वो वाला गैप है। ये वाला 5 है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने बचे हैं। इनका रिजल्ट आया 25, ये वो वाले मार्क्स हैं जो उस लड़के के अपने मार्क्स थे इस क्वेश्चन को शुरू करने से पहले, ठीक है। तो दोनों को हमने सम किया तो इस लड़के के टोटल मार्क्स आ गए 45। इस चीज़ को मैं आपको कंफर्म भी करवा देता हूँ। देखिए 6 स्टूडेंट के 20 मार्क्स थे, एक स्टूडेंट चला गया तो एवरेज होगी 15, यानी हम 5 प्लस 1 पे काम करेंगे। 5 स्टूडेंट के मार्क्स हो गए 15 जब ये वाला एक स्टूडेंट चला गया, जब वो 6 थे तो उनके थे 20, गैप आया 5 का, ये वाली टर्म इसके साथ मल्टीप्लाई हो गई, बन गई 25। मैंने क्या बताया था, ये टर्म ऊपर आती है, 20 प्लस 25 हो गई 45। कल जो मैंने कंसेप्ट कराया था उस कंसेप्ट से भी ये क्वेश्चन कर सकते हैं, आज जो मैं आपको कंसेप्ट करा रहा हूँ उस कंसेप्ट से भी ये क्वेश्चन बड़े आराम से कर सकते हैं। अब क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन हमारा कह रहा है 5 मेंबर हैं, ठीक है, उनकी प्रेजेंट एवरेज है 30 ईयर्स। जो हमारा यंगेस्ट मेंबर है वो है 20 ईयर्स का, तो उसके पैदा होने से जस्ट पहले इन फैमिली, इस फैमिली की क्या एवरेज एज होनी चाहिए। इसके पैदा होने से पहले यानी कि हमें 20 साल पास्ट में जाना है, ठीक है, 20 साल पास्ट में जाना है। तो ये क्वेश्चन हम टोटल सम लेके भी कर सकते हैं। कैसे, देखिए जो पांच बंदे हैं उनकी एवरेज है थर्टी, तो टोटल क्या होगी? टोटल होगी फाइव इंटू थर्टी यानी कि डेढ़ सौ। अब उन्होंने कहा कि हमें उस time का निकालना है जब ये लड़का जो है पैदा नहीं हुआ था, यानी आज से बीस साल जो होंगे वो इस लड़के से भी माइनस होंगे, साथ ही साथ इन पांच में से एक तो ये लड़का खुद ही था, तो बचे कितने मेंबर्स? चार। तो चार ये और एक ये लड़का, पांच के पांच में से बीस साल माइनस होंगे। पांच बंदों में से बीस साल माइनस करने हैं, यानी कि हमें सौ साल निकालने हैं इस डेढ़ सौ में से। आज से बीस साल पहले टोटल सम क्या आ गया, जब ये लड़का पैदा नहीं हुआ था टोटल आ गया हमारा डेढ़ सौ माइनस सौ विच इज़ इक्वल्स टू पचास। ठीक है, पचास आ गए टोटल सम इस लड़के के पैदा होने से पहले पहले। टोटल सम है हमारे पास पचास। जब ये लड़का पैदा नहीं हुआ तो, तो फैमिली मेंबर्स भी चार ही होने चाहिए थे। इतना पोर्शन समझ आया? ये फिफ्टी कहाँ से आया, ये फोर कहाँ से आया? ठीक है, अब इसे हम डिवाइड कर देंगे सिंपल। फोर के टेबल में ट्वेल्व ज़ा ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट होता है, बचा कितना? बीस बचा, और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव ईयर्स आ गई उन चार बंदों की एवरेज एज। कब? जब ये बीस साल का लड़का पैदा नहीं हुआ था। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The average marks obtained by a student is sixty three per paper, यानी कि एवरेज आ गई सिक्सटी थ्री। अभी हमें नंबर ऑफ पेपर्स नहीं पता कितने हैं। नेक्स्ट चीज़ उन्होंने कही अगर उसको बीस मार्क्स ज़्यादा मिले होते मैथ्स में, दो मार्क्स ज़्यादा मिले होते साइंस में, तो एवरेज होती उसकी सिक्सटी फाइव, यानी कि एवरेज उसकी दो से इंक्रीज हो रही है। कब? जब उसके बाईस मार्क्स इंक्रीज हो रहे हैं। तो कंपेयर कर लेते हैं, दो से एवरेज इंक्रीज हो रही है बाईस मार्क्स इंक्रीज होने पर, तो एक की वैल्यू आ गई ग्यारह। तो ये ग्यारह कौन से हैं? ये ग्यारह वो नंबर ऑफ पेपर्स हैं जिनकी क्वेश्चन में बात की गई थी। ठीक है, कैसे किया एक बार फिर बता देता हूँ। उन्होंने कहा कि एक बच्चे के सिक्सटी थ्री मार्क्स थे पर पेपर, बाईस मार्क्स इंक्रीज हुए उसके तो सिक्सटी फाइव बन गई उसकी एवरेज, यानी कि उसकी एवरेज प्लस टू से इंक्रीज हो रही है जब उसके बाईस मार्क्स इंक्रीज हो रहे हैं। तो टू को हम कंपेयर करेंगे ट्वेंटी टू से, वन की वैल्यू होगी इलेवन, ये इलेवन वही थे जो नंबर ऑफ पेपर्स हैं उन्होंने क्वेश्चन में पूछे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। There are two section A and B of a class consisting thirty six और फोर्टी फोर स्टूडेंट्स। तो यहाँ हमने लिख लिए स्टूडेंट्स, यहाँ लिख लिया ए और बी। ए में है थर्टी सिक्स स्टूडेंट, बी में है forty four student. If the average weight of section A is forty K G, ये आ गया वेट, और बी का है थर्टी फाइव के जी, तो हमें बताना है कि पूरी क्लास का एवरेज वेट कितना है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप थर्टी सिक्स को फोर्टी से मल्टीप्लाई करो, फोर्टी फोर को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करो, फिर total of number of student हो गए आपके पास एटी, उससे डिवाइड कर दो, या फिर आप इसको कर दो रेशो में कन्वर्ट। हम वेट को रेशो में कन्वर्ट नहीं कर सकते, हम सिर्फ नंबर ऑफ स्टूडेंट को रेशो में कन्वर्ट कर सकते हैं। नाइन इलेवन, अब हम करेंगे मल्टीप्लिकेशन, क्योंकि अब हमारी मल्टीप्लिकेशन थोड़ी ईजी होगी। तो मल्टीप्लिकेशन किसकी होगी, फोर्टी की होगी नाइन से, प्लस इलेवन की होगी थर्टी फाइव से, डिवाइडेड बाय, अब एटी नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि हमने रेशो में कन्वर्ट कर दिया हुआ है। अब आएगा ट्वेंटी, इलेवन प्लस नाइन ट्वेंटी, ठीक है। इसे सॉल्व करेंगे, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स तो थ्री सिक्सटी आ गया, इलेवन थर्टी फाइव ज़ा थ्री एटी फाइव, तो हमारा three eighty five plus three sixty, और इसको हम डिवाइड कर रहे हैं ट्वेंटी से, हमारा फाइनल आंसर आ गया थर्टी सेवन पॉइंट टू फाइव, ठीक है। क्वेश्चन समझ आया? हमने क्या किया, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को रेशियो में कन्वर्ट कर दिया, फिर उनकी मल्टीप्लिकेशन की रिस्पेक्टिव वेट से, और डिनोमिनेटर में जैसा कि हमने स्टूडेंट्स को कम किया है, स्टूडेंट की रेशियो में कन्वर्ट किया, तो डिनोमिनेटर में भी रेशियो ही ऐड होगी, ठीक है। डिनोमिनेटर में हमेशा टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आते हैं, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट, या फिर अगर जैसे ये है वेट का केस, अगर मार्क्स भी उन्होंने पूछे होते तो डिनोमिनेटर में तब भी टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट ही आते हैं, कभी भी टोटल वेट नहीं आएगा, टोटल मार्क्स नहीं आएंगे नीचे, डिनोमिनेटर में हमेशा टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट आएंगे, ठीक है। तो हमारा फाइनल आंसर आ गया थर्टी सेवन पॉइंट टू फाइव। अब क्वेश्चन आने वाले हैं हमारे जो काफ़ी एग्जाम में देखे जाते हैं आजकल, वो है based on error and its detection, यानी कि कुछ मार्क्स होंगे या वेट होगा, उसको नोट डाउन करने में एरर होगा, उस एरर की रेक्टिफिकेशन की गई होगी, फिर हमें नई एवरेज बतानी होगी। तो उसका क्या है, उसका फॉर्मूला है, आपको टोटल गैप देखना है कि पहले जो था यानी कि करेक्टेड क्या होना था और रॉन्ग क्या लिख दिया, उनका गैप देखेंगे। और अब जो टोटल नंबर ऑफ है, जितने भी ग्रुप थे, फॉर एग्जांपल दस बंदों का ग्रुप है, उनका एवरेज वेट थर्टी फोर आना था, पर गलती से फोर्टी थ्री नोट कर दिया, तो इनका गैप देखेंगे और डिनोमिनेटर में इस दस से डिवाइड कर देंगे कि ये जो गैप है कितने बंदों में डिस्ट्रीब्यूट हुआ। मैंने आपको बताया ना, एवरेज का मतलब है कि हर बंदे का सेम है, जैसे दस बंदों का थर्टी फोर है तो यानी कि दस के दस बंदों का थर्टी फोर वेट नोट डाउन कर दिया उन्होंने, जबकि वेट forty three down note down करना चाहिए था। तो ये चीज़ आ गई। अगर इसमें एरर आया है और कुछ नया गैप आया तो वो गैप भी दस के दस बंदों में बटेगा। अगर टोटल वेट दस के दस बंदों में बट रहा था तो गैप भी दस के दस नंबरों में बटेगा। यही है फॉर्मूला। अब इसके बेस पे हम करते हैं क्वेश्चन।
हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि मीन, मीन मतलब एवरेज, ठीक है। Average marks obtained by five student is fifty, यानी कि एक दो तीन चार पाँच, पाँच के पाँच बच्चों के जो एवरेज मार्क्स होने चाहिए थे वो होने चाहिए थे फिफ्टी, ठीक है। पर पता, बाद में पता चला कि एक बच्चे के मार्क्स एटी फोर लिख दिए हुए हैं फोर्टी एट लिखने की जगह, eighty four instead of forty eight, ठीक है। यानी कि फोर्टी एट थे करेक्ट मार्क्स और रॉन्ग मार्क्स हैं एटी फोर, ठीक है। अब मेरे को एक चीज़ बताइए, क्या आप इन दो नंबर्स को देख के बता सकते हो कि एवरेज डिक्रीज होगी या इंक्रीज होगी? तो अगर आपका कहना है कि एवरेज डिक्रीज होगी क्योंकि जो करेक्ट मार्क्स हैं वो कम हैं, तो आपका आंसर बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो यानी हमारी एवरेज फिफ्टी से कम ही आएगी। अब देखते हैं वो कैसे सॉल्व करनी है। क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच स्टूडेंट के फिफ्टी एवरेज मार्क्स थे, एक स्टूडेंट के एटी फोर लिख दिए फोर्टी एट लिखने के बजाय, तो गैप क्या आ रहा है? गैप आ रहा है थर्टी सिक्स का। अब मैंने आपको क्या बताया कि ये जो थर्टी सिक्स हैं ये सब में बटेगा, थर्टी सिक्स मार्क्स कम हो रहे हैं और ये थर्टी सिक्स मार्क्स सब में बटेंगे, यानी पाँच के पाँच स्टूडेंट्स में बटेंगे। यानी हर स्टूडेंट को कितने मार्क्स कम करने पड़ेंगे अपने? हर स्टूडेंट को फाइव सेवन ज़ा thirty five point two, seven point two marks अपने कम करने पड़ेंगे। टोटल एवरेज थी फिफ्टी, सेवन पॉइंट टू इसमें से आप माइनस कर दोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा फोर्टी टू पॉइंट एट। तो फोर्टी टू पॉइंट एट होगी हमारा करेक्ट मीन, यानी कि करेक्ट एवरेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Mean of hundred items was forty six. Later it was found that one number sixteen was mistakenly read as sixty one, यानी कि करेक्ट और रॉन्ग। करेक्ट नंबर जो था वो आना था सिक्सटीन, पर उन्होंने गलती से लिख दिया sixty one. And another number forty three was mistakenly read as thirty four. Forty three number था हमारा करेक्ट, उसको हमने थर्टी फोर लिख दिया, ठीक है। तो इधर देखते हैं रिजल्ट क्या होगा। इस वाले में करेक्ट नंबर छोटा है, ये वाला बड़ा है, तो यानी कि सिक्सटी वन में से हम सिक्सटीन निकालेंगे, फोर्टी फाइव हमारा माइनस का होगा क्योंकि हमारा रॉन्ग नंबर बड़ा है। नेक्स्ट पोर्शन में से फोर्टी थ्री में से थर्टी फोर निकाले, हमारा प्लस का नाइन आया, तो हमारा टोटल सम आ गया माइनस का थर्टी सिक्स, यानी कि एवरेज कम होगी। लास्ट लाइन में उन्होंने एक और चीज़ लिखी है, आइटम्स वर नाइन्टी नॉट हंड्रेड, यानी कि जो हमने हंड्रेड को फोर्टी सिक्स दिए हैं वो फोर्टी सिक्स हंड्रेड को नहीं नब्बे में होने चाहिए थे, यानी दस का गैप आ रहा है, दस आइटम्स का गैप आ रहा है, दस आइटम्स का गैप आ रहा है, यानी इनका टोटल जो होगा वो होगा 460। 460 क्यों? 46 इंटू टेन किया तो 460 जो था वो इंक्रीज़ होना चाहिए था टोटल, ये एवरेज नहीं है, ये टोटल है। 460 इंक्रीज़ होना चाहिए था, फिर उसको जो भी हम 90 वगैरह से डिवाइड करते तो वो उनकी नई एवरेज आती। देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूं, फॉर एग्जांपल आप लगा लीजिए कि आपके पास हज़ार रुपये हैं, ठीक है, आपके पास हज़ार रुपये हैं, वो हज़ार रुपये आपको दस बंदों में बांटने हैं, तो हर बंदे को मिलेगा सौ सौ रुपया। वहीं आपको पता चला कि अब बंदे दस नहीं रहे, बंदे रहे सिर्फ आठ, बंदे हो गए आठ। अब आपको हज़ार रुपये आठ बंदों में बांटने हैं तो कितना होगा? अब हर बंदे को सौ के बजाय डेढ़ सौ रुपये मिल रहे हैं, यानी एवरेज इंक्रीज हो रही है। नंबर ऑफ पर्सन कम हुए जिनमें सेम चीज़ बटनी थी, तो जो चीज़ बटनी थी उसकी वैल्यू इंक्रीज हो रही है। वही चीज़ यहाँ पर हमने की है कि 46 जो 100 में बट बट रहा था, तो नंबर ऑफ हमारा आइटम्स कम हो गई, तो जो वैल्यू है 46 के भी ऊपर होने की, क्योंकि एवरेज जो है वो इंक्रीज होगी। वो कितनी इंक्रीज होगी, हमने एवरेज में नहीं निकाला, हमने टोटल में निकाल लिया। हमने 46 को 10 से मल्टीप्लाई कर दिया, हमारे पास आ गया 460। अब इस 460 में से ये 36 माइनस होगा क्योंकि एवरेज कम होनी थी। जब हमने इसको माइनस किया हमारे पास आ गया 424, ठीक है। 424 कितनों में बटेगा? 424 बटेगा नब्बे बंदों में, ठीक है, क्योंकि अब सौ नहीं है, अब नब्बे है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे आपके पास वैल्यू आ जाएगी अप्रॉक्सीमेटली 4.7। अब देखिए ये 4.7 एवरेज है, मैंने आपको बताया 46 से एवरेज इंक्रीज़ होगी। जब 90 बंदों में 46 जो पहले 100 में डिवाइड हो रहा था, जब 90 में डिवाइड होगा वो वैल्यू इंक्रीज़ होगी। कितनी इंक्रीज़ होगी? ये है वो वैल्यू जितनी इंक्रीज़ होगी, 4.7 इंक्रीज़ होगी, तो हमारा आंसर आ जाएगा 50.7। ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन था, इसको मैं एक बार दोबारा करा रहा हूँ। देखिए उन्होंने कहा 100 बंदों में 46 डिवाइड होना था, ठीक है, हर बंदे को 46 46 मिलना था। एंड में उन्होंने कहा 100 नहीं है भाई, 90 है, तो यानी कि 46 प्लस कुछ इंक्रीज आना था उन 90 में। ये चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ हज़ार रुपीज़ जो बांटने थे उस वाले कंसेप्ट से, ठीक है। तो नेक्स्ट चीज़ उन्होंने कही जो ये जो गैप था, ये जो चार नंबर इन्होंने दिए हैं उससे हमारा गैप आया कि 36 का गैप है। ये 36 टोटल है, ये एवरेज नहीं है, ये 36 टोटल है, ठीक है। साथ ही हमें पता चला कि इनमें 10 नंबर्स का गैप है और ये जो 46 है इसके ऊपर जो भी वैल्यू होगी वो इन 10 बंदों में डिवाइड होगी। तो हमने वैल्यू डिवाइड करने के बजाय इसको मल्टीप्लाई कर लिया, 46 इंटू टेन, यानी कि इंक्रीज जो है 460 का टोटल में इंक्रीज होना था, ये डिक्रीज टोटल में होना था, ये इंक्रीज टोटल में होना था। तो हमने फ़िलहाल टोटल को ही सॉल्व कर लिया, हमारा टोटल आ गया 424।
अब ये जो 424 है ये 90 में डिवाइड होना था, जब 90 में डिवाइड होगा तभी तो एवरेज आएगी, तो एवरेज आई हमारी 4.7 और ये एवरेज वही x की वैल्यू है जिसकी हम बात कर रहे थे। 46 में 4.7 आप इंक्रीज़ करोगे आपकी एवरेज आ जाएगी 50.7। ये क्वेश्चन थोड़ा मुश्किल है, इसको ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये मुश्किल है मैं जानता हूँ, तभी मैंने इस क्वेश्चन को दो बार दोहराया है। इसी के साथ हमारा एवरेज का जो पार्ट सेकंड है, ये फर्स्ट नहीं है, ये पार्ट सेकंड है, ठीक है, वो भी एंड होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.